Hello champions, welcome back to your own YouTube channel First Flight. दोस्तों, आज हम करेंगे सेकंड ईयर थर्ड सेमेस्टर के अंतर्गत AEC Hindi, जिसका नाम है व्यावहारिक हिंदी। तो इसमें टोटल दो यूनिट्स है, जिसमें फर्स्ट यूनिट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। आज हम करेंगे सेकंड यूनिट का पार्ट थर्ड। इसके भी part one and part two already uploaded है, तो आप First Flight चैनल को विजिट कर देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कार्यालयों में प्रचलित हिंदी की पारिभाषिक शब्दावली। तो पारिभाषिक शब्दावली के रिगार्डिंग तो आपको ऑलरेडी पता है आप लोगों को कि पारिभाषिक शब्द कौन से होते हैं। तो जो ज्ञान की जो अन्य अलग-अलग शाखाएं हैं, जैसे आ, हम अगर देखें भौतिकी, रसायन, जैव विज्ञान, तो इनमें जो प्रचलित शब्दावली है वही हमारे क्या है, पारिभाषिक शब्दावली। उसके बाद आज हम देखेंगे कि कार्यालयी भाषा कैसी होती है। तो कार्यालयी भाषा से तात्पर्य भाषा के उस रूप से है जिसका प्रयोग कार्यालय में होने वाले प्रशासनिक कार्यों के लिए किया जाता है। जैसे कार्यालय में कोई भी प्रशासनिक कार्य हो रहा है तो उसके लिए हम कार्यालयी भाषा का यूज़ करते हैं। उसके बाद सरकारी तथा गैर सरकारी कार्यालयों में प्राप्त होने वाले पत्रों के निपटान के लिए, मान लीजिए कि सरकारी हो या गैर सरकारी कोई ऐसा ऑफिस है जिसमें अगर कोई मान लीजिए कि, कि जो ऑफिसर्स है उनको आंसर देना है किसी के पत्र का, तो वो क्या करेंगे, वो जिस भाषा का यूज़ करेंगे वही हमारी क्या होगी, कार्यालयी भाषा होगी। उसके बाद कार्यालयी भाषा को एक अलग नाम से भी जाना जाता है जिसको हम राजभाषा कहते हैं। और इस समय अगर हम देखें तो भारतवर्ष में अगर हम देखें तो केंद्रीय कार्यालयों की भाषा कैसी है, तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही हैं, दोनों में ही हमारे भारतवर्ष का कार्य कामकाज होता है। उसके बाद हम करते हैं कार्यालयों में प्रचलित प्रमुख शब्द। मान लीजिए कि कार्यालय में कोई एक्शन हो रहा है तो उसमें कौन-कौन से शब्द ऐसे हैं जिसका प्रचलन होता है आजकल। तो सबसे पहले हम करेंगे कार्यालय आदेश, मतलब ऑफिस ऑर्डर। तो ये क्या होता है, तो किसी कार्यालय के आंतरिक कामकाज हेतु कार्यालय आदेश की आवश्यकता होती है। जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसा व्यक्ति है या ऐसा कर्मचारी है जो क्या कर रहा है, डेली देर से आता है, उसकी आदत है आने की देर से। तो अगर मान लीजिए कि जो हमारे सीनियर है अगर वो चाहते हैं कि वो टाइम पर आए तो वो क्या करेंगे, एक ऑफिस ऑर्डर जारी करेंगे और उस व्यक्ति को बताएंगे कि आपको टाइम से आना कितना ज़रूरी है। और इसमें क्या होता है, तो जारीकर्ता जो अधिकारी होते हैं उनका हस्ताक्षर होता है इस पर। नेक्स्ट है हमारा कार्यालय ज्ञापन, ऑफिस मेमोरेंडम। इसमें क्या होता है, तो कार्यालय ज्ञापन अपने अधीनस्थ विज्ञापन विभागों एवं मंत्रालयों के अधिकारियों के पास सूचनाएं भेजने के लिए किया जाता है। मान लीजिए कि कोई वर्कर है, मतलब कोई बड़े ऑफिसर है, और अगर वो चाहते हैं कि उनके नीचे के मतलब जितने भी हायरार्की में ऑफिसर्स हैं उनको पता चले जो उनके नीचे वर्क कर रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, ऑफिस मेमोरेंडम जारी करेंगे और तब आप उनको बताएंगे कि क्या करना है और कैसे करना है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा परिपत्र, मतलब सर्क्यूलर। इसमें क्या होता है, तो मान लीजिए कि दिल्ली विश्वविद्यालय अगर चाहता है कि वह एक साथ अपने सभी महाविद्यालयों को सूचना दे, तो वह क्या करेगा, एक परिपत्र के माध्यम से ऐसा करेगा। और इसमें क्या होगा, तो इसमें सभी विभागों को एक साथ संबोधित किया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा एक्नॉलेजमेंट यानी कि पावती। इसमें क्या होता है, तो इसमें किसी लिखित पत्र, दस्तावेज जमा जैसे हम हम करवाने करवाते हैं ना, तो उसके बाद जो हमें रसीद मिलती है, हम भी बोलते हैं ना कि एक्नॉलेजमेंट इसका दे देना। जैसे हमने एडमिशन करवाया होगा आपने डी यू में, तो आपको एक एक्नॉलेजमेंट मिला होगा, है ना, तो वही हमारा होता है पावती या फिर हम कह सकते हैं रसीद, जिसको हम कहते हैं रसीद। उसके बाद है हमारा कार्यालयों में प्रचलित हिंदी की पारिभाषिक शब्दावली, मतलब कौन-कौन से ऐसे शब्द हैं जो कि ऑफिस में वर्तमान समय में यूज हो जाते हैं at a time of action. तो सबसे पहले हम देखते हैं अनुपस्थिति मतलब एब्सेंस, दूसरा है अनुपस्थित व्यक्ति मतलब एब्सेंटी, तीसरा है सार मतलब एब्स्ट्रैक्ट, चौथा है कार्यभार ग्रहण मतलब एजम्पशन ऑफ चार्ज, फिर है एक नज़र में मतलब एट अ ग्लांस, फिर है एक बार में मतलब एट अ टाइम, फिर है तत्काल मतलब एट वंस, फिर है नियंत्रण से बाहर मतलब बियॉन्ड कंट्रोल, उसके बाद है ग्रंथ सूची मतलब बिब्लियोग्राफी, नेक्स्ट है हमारा बोली लगाना मतलब बिड, नेक्स्ट है हमारा अध्यक्ष मतलब चेयरमैन, नेक्स्ट है चालान मतलब चालान, नेक्स्ट है घोषणा मतलब डिक्लेरेशन, नेक्स्ट है न्यायालय का आदेश मतलब डिक्री, नेक्स्ट है विदेशी मुद्रा नियंत्रण विभाग मतलब एक्सचेंज कंट्रोल डिपार्टमेंट, नेक्स्ट है हमारा ग्रुप प्रबंधक मतलब ग्रुप मैनेजर, नेक्स्ट है आधा वेतन मतलब हाफ पे, नेक्स्ट है विराम भत्ता मतलब हॉल्टिंग अलाउंस, नेक्स्ट है आशय मतलब इंटेंट, नेक्स्ट है कार्यग्रहण तारीख मतलब ज्वाइनिंग डेट, नेक्स्ट है साधनों का अभाव मतलब लैक ऑफ मीन्स, नेक्स्ट है छुट्टी व्यपगत होना मतलब लैप्स ऑफ लीव, जिसकी आपको बहुत ज़्यादा इंतज़ार होती है कि छुट्टी मिलेगी छुट्टी मिलेगी, और उसके बाद लैप्स हो जाती है छुट्टी आपकी, तो आप कह सकते हैं कि लैप्स ऑफ लीव हो गया। उसके बाद अविश्वास पत्र मतलब मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस, उसके बाद हमारा है कॉन्फिस कॉन्फिसेंस है, और उसके बाद नेक्स्ट है हमारा आपत्ति उठाना मतलब रेज ऑब्जेक्शन, जो हम लोग मतलब अगर ऑफिस में वर्क करते हैं तो ड्यूरिंग ऑफिस आवर हमारा यही सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन होता है कि बहुत ज़्यादा वर्कलोड होता है। और नेक्स्ट है हमारा लास्ट निगरानी मतलब सर्विलेंस। तो इसी के साथ आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है और सारे टॉपिक्स हिंदी जो AEC है vyavaharikhindi उसके सारे टॉपिक्स कंप्लीट करवा दिए हैं और First Flight चैनल पे अपलोडेड है, तो आप लोग विजिट कर देख सकते हैं। और कल आपका एग्ज़ाम है, उसके लिए ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से अटैम्प्ट करना है, सारे वीडियोस देख कर जाइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों आपका कीमती समय देने के लिए।